सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल एस्ट्रो वास्तु एक्सपर्ट डॉक्टर साक्षी संजीव ठाकुर को और पाएं जोतिश से सम्मंदित जानकारियां साथ ही बेल आइकन को दवाना ना भूलें कि गाई रादर देश को मैं सांख्य ठाकूर कैसे आप अज जो है मैं आपको बतानाया आई हूं कि हम लोग सीरिश शुरू कर रहे हैं और वह सीरिश जो होंगी वह तो मिनट में कैसा रहेगा आपका आने वाला महिना आने वाला मन्थ किसा प्रकार से रहेगा उस पे हम चट् क्योंकि यह चीज जो ही कोशन है मेरे पास बहुत सारा बहुत सारे लोग की कमेंट्स में पूछते हैं कि हमारा लगन कौन सा है हमारी राशी कौन सी है हम लगन से राशी फल देखे कि हम जो है राशी से राशी फल देखे तो हम कैसे देखे तो मैं आज आपको इब राने जार जिसको हम बोलते हैं यहां से शुरू हो रहा है शुरुआत जो हो रही है जो आपके कुली अपने खोल लीजिए और जो आपके यहां पर फर्स्ट हाउस में जो नंबर लिखा होगा वही आपका लगन होता है जी हां फर्स्ट हाउस में जो नंबर लिखा होगा वही आपका ल तीन नंबर लिखा हुआ तो मित्हुन लाँन अब जैसे यहां पर एक नंबर लिखा वो a रही है जैमिनी, चार नमबर, चार लिखा होगा तो करक लगन कैंसर, पांच लिखा होगा तो सिंग लगन लियो, और छे लिखा होगा तो कन्या लगन वर्गो, साथ लिखा होगा तो तुला लगन और तुला लगन होगा तो लीबरा, और आठ लिखा होगा तो रिश्य के लगन और आपका Scorpio 9 लिखा होगा तो आपका मकर लगन और आप है Capricorn और जो है ग्यान नमबर लिखा होगा तो आपका कुम्ब लगन यानि Aquarius और बान लिखा होगा तो आप है मीर लगन यानि की Pisces तो यह तो होगे आपका लगन लगन से मैं हमेशा आपको बताती हूं और जो मेरी अभी सीरीज आ रही है वो मैं आपको लगन से बताऊंगी कि आपका मेश लगन है तो आपका आने महीना दो मिनट में किस प्रकार से जाएगा वो दो मिनट में आपको बताऊंगी कि आपका आने महीना किस प्रकार से जाने तो वह मेरी सीरीज को जरूर सुनिएगा उससे आपको काफी सारे महीने में क्या ऐसा खास एक उपाय करते हैं वह आपको पता चलेगा लेकिन जो है अगर आपको कुछ नहीं समझ आता है अगर आप राशी से कई लोग कर लोग लगन से बताते हैं अब राशी भी सुन लेजि हों की बैठा होगा तो जैसे अगर चंडरमा आपका छे नंबर वे बेढ़ जाता है ओ देखिए चंडरमा का यह 6 नंबर है लिए यह उसका मतलब आपका जो राशी है वह लाशी है आपकी कौन सारेशी 6 नंबर किया देखिए करन्यय राशी वर्गों वाले थिक है वो आप वर्गों है उसके बाद जो है लाइट चले विए तो जो आपकी आएगी न चंदर्मा चंदर्मा जहां पर भी लिखा होगा वो आपकी होगी राशी यानि कि राशी कौन से अपकण्या राशी हो गई अगर चंदर्मा आपकी कुंडली में शाथ नमर में तो आपको बताना चाहती हूं कि पहले मैं टीचर थी और नर्सरी विंग इंचार्ज थी नर्सरी विंग की जंदल पावलिक स्कूल में तो मैं वहां पर पढ़ाती थी तो दर्श को जो है लेकिन मैं चाहती हूं मिरे परिवार वालों को जो इसे बेवखूब तो आपको वही उपाए करने होते हैं और उसके बाद आप देखिया अपकी लाइफ ने परने होते हैं पॉइंट आता है किस प्रकार से आता है कि लाइव जो है वो एक दम से स्पीड पगड़ लेती है और बहुत उच्छी उचाई पर चले जाते हैं तो दश को अपना प्यार बनाए रखें मेरी जो सीरिस है कैसा रहेगा आपका जुलाई का महीना वो दो मिनिट वाला वो देख वाले जो हैं बड़े खुश है कुछ गलतिया है तो वह भी बताईए कई अब मेरे पीछी वीडियो आई तो उसमें कई लोगों ने लिखा कि गुरुमा इसमें आवाज नहीं आ रही है जो वह मुख्य दूआर वाली वीडियो थी तो उसमें आवाज नहीं आ रही तो हम ल अचारे साक्षी संजीव ठाकुर चैनल को लाइक कीजिए, शेर कीजिए, सबस्क्राइब कीजिए और हमाने ऐसे ही प्रोग्राम को देखते रहे हैं दुश को आज के लिए तरह हैं फिर आप से लगाते हूं तब तक के लिए राधे राधे आप हमसे डिजिटल प्रेटफॉर्म पर भी जुड़ सकते हैं यूटूब और फेस्बूक आचारे साक्षी संजीव ठाकुर इंस्टाग्राम आदित्यकुंडली